पिछले साल बॉलिवुड सुपरस्टार शाहरुख खान ने पठान जवान और डंकी से हिट्स की हैट्रिक लगाई थी चार साल बाद बड़े परदे पर लोट रहे शाहरुख के इस कारणामे को हिंदी सिनेमा का सबसे जोरदार कमबैक कहा गया शाहरुख की इस धुआनधार काम्याबी को उनके फैंस ने भी जम कर सेलिबरेट किया और अब उनकी अगली फिल्म का इंतजार किया जा रहा है शाहरुख ने अभी तक अफिशली अपना अगला प्रोजेक्ट अनाउंस नहीं किया है लेकिन इस तरह की बड़ी पुखता रिपोर्ट्स आ चुकी हैं कि वो अपनी बेटी सुहाना खान के साथ एक प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं इसका टाइटल फिलहाल किंग बताया गया है और फैंस इस फिल्म के लिए बेहद एक्साइटेड नजर आ रहे हैं और फैंस जाना चाहते हैं कि इस फिल्म की स्टार कास्ट क्या रहने वाली है इस फिल्म की कहानी क्या होगी और यह हमें कब तक देखने मिलेगी तो इस फिल्म को लेकर काफी बड़े अपडेट सामने निकल कर आए है जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को end तक जरूर देखना शाहरुख खान और सुहाना खान स्टारर किंग एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होगी और इस फिल्म में हमें सुहाना खान का एक स्पेशल रोल देखने को मिलेग बताया जा रहा है कि पुलिस के किरदार में हमें सुहाना खान दिखाई देंगी वहीं दोस्तों अब इस फिल्म के डेंजर विलन को लेकर भी भी काफी बड़ा अपडेट सामने निकल कर आ रहा है जिसकी ओनफिशल अनाउंस्मेंट भी की जा चुकी है फिल्म किंग में हमें दमदार विलन के किरदार में बॉलिवुड एक्टर अभिशेक बच्चन दिखाई देने वाले हैं और बात करें इस फिल्म की शूटिंग की तो बताया जा रहा है कि शाहरोख खान इस फिल्म पर बहुत ही जल्द काम शुरू करने वाले हैं वैसे दोस्तों आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना